स्टुदेंट्स वेलकम टु माइ यूट्यूब चैनल आरके सर माच्स वाले तो मैं आज आपको एक्सरसाइज 2.5 के थोड़े क्वेशन कराने वाला हूं जी हां मैं थोड़े इसलिए बोल रहा हूं क्यूंकि इस exercise में total 17 questions है तो मैं आपको इसमें parts wise question कराता जाओंगा क्यूंकि अगर मैं पूरे questions solve करने बढ़िया तो video कमस कम 2-2.5 hours की हो जाएगी तो इसलिए मैं नहीं चाहता कि video उतनी लंबी बने और आप लोग उसको ignore करते रहे तो देखिए मैं आपको छोटे-छोटे parts में यहां पे questions solve करके बताओंगा थोड़े questions जिसमें ज्यादा-ज्यादा bits है मैं उसको 2-3 questions के part में बनाओगा जो one line sentence के questions है मैं आपको कमस कम वो 3-5 questions एक साथ करा दूँगा तो चलिए आईए exercise को start कर लेते हैं तो इस exercise में आपको बहुत सारे formulas identities use होने वाले हैं तो मैं यहां पर exercise start करने से पहले वो फॉर्मने जो कुछ भी use होने वाले हैं वो दाल दूँगा आप प्लीज पॉस्ट करके उसको जरूर देख लीजिए जो कोई मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज जाकर नीचे subscribe जरूर कर लीजिए और चैनल क को लाइक जरूर कर दीजिए क्योंकि अब बहुत सारे जने लाइक नहीं करे बगर जा रहे हैं चलिए वेसराइस को start कर लेते हैं subscribe to the channel RK sir maths वाले and press the bell icon to be notified from every update आई यह एक्सराइस 2.5 का first question आज सॉल पर लेते हैं तो सबसे पहले क्या दिया गया है हमें use suitable identities to find the following products तो identities का मतलब यहां पर formulas होंगे जो कुछ भी आपको यहां पर दिया गया है उसको आपको recognize करना है कि किस form में वो आपको दिया गया है और उसको finally आपको product उसका find करना होगा चलिए first bit हम यहां पर solve करना शुरू कर देते हैं तो सबसे पहले हमें क्या दिया गया है x plus 5 into x plus 2 अगर आप यहां पर गोर्त करते चलेंगे तो यहां पर देखिए यहां पर x और यहां पर x both of them are same दोनों में भी हमें x x मिल जाएगा but x के बाद का term आप गोर करिए x plus 5 और x plus 2 यह दोनों terms यहां पर different है क्या है यह दोनों terms यहां पर different है तो यह किस form में है एक formula आपको दिया गया है that is this is in the form of वो formula का नाम है x plus a into x plus b क्या है वो formula का नाम वो formula है x plus a into x plus b तो देखिए यहां पर similar यह form हो रहा है इसी से यह x plus a similar है x plus 5 से यहां पर यह x plus b similar है x plus 2 से तो यह रहा a जो के है 5 यह रहा b जो के है 2 तो अब इसी का right hand side क्या होगा वो होगा x square plus bracket आएगी a plus b into x plus ab क्या है उसका right hand form अगर x plus a x plus b multiplication में होगे तो अब उसका right hand side होगा x square plus a plus b into x plus ab तो चली हम यहां पर लिख लेते हैं a क्या है a यहां पर है 5 और b क्या है b यहां पर है 2 तो अब यह हमें similar way से ही मिल गया सिर्फ आपको अब उसका right hand side इसका बनाना होगा इससे compare करके तो देखिए x plus 5 into x plus 2 is equal to क्या है right hand side compare करेंगे तो x square plus a plus b मतलब यहां पर a plus b क्या है यहां पर है 5 plus 2 into x plus multiply करना होगा आप a और b को 5 into 2 तो चलिए कर लेंगे अब x square plus 5 plus 2 is 7 7 x plus 5 2 is 10 तो यह रहां आपका product जो हमने इसको multiply करने पर मिला है तो चलिए अब form करते हैं second वाली bit क्या दी गई है हमें second वाली bit में हमें दिया गया है x minus 5 into x minus 5 बहुत simple है यह total term और यह total term को आप गोर करिए दोनों भी same है कुछ difference नहीं है x minus 5 x minus 5 अब इसका power होगा 1 इसका power होगा 1 अगर आप इस दोनों को plus कर लेंगे तो वो क्या होगा x minus 5 whole power 2 because bases are same power should be added 1 plus 1 is 2 अब यह किस form में है देखिए this is in the form of यह formulas आपने बहुत बार पड़े होंगे this is in the form of a minus b whole square किस form में है यह a minus b whole square उसका formula क्या है a square plus b square minus 2ab क्या है उसका form उसका formula है a minus b square is equal to a square plus b square minus 2ab similar आपको यहाँ पर left hand side मिल गया है देखिए a क्या है a is equal to x b क्या है b is equal to 5 यह हमा को left hand side वैसे का वैसा यहाँ पर मिल चुका है अब आपको उसका right hand side find करना है जो के product होगा तो मैं यहाँ पर इसको लिख लूँगा x minus 5 whole square देखिए similar है x a है यहाँ पर 5 जो है वो b है अब इसका right hand side क्या होगा देखिए x square मतलब a square कहा हमें बनाना होगा x square then plus 5 square minus 2ab a क्या है x है b 5 है तो मतलब x into 5 चलिए अब कर लेंगे x square plus 5 square is 25 minus 2 into 5 is 10x तो यह रहा आपका second वाला bit अब देखिए थर्ड वाली bit क्या है थर्ड वाली bit में हमें दिया गया है 3x plus 2 3x minus 2 यहाँ पर difference कितना है difference यहाँ पर सिर्फ plus और minus का difference है तो चलिए इसको भी हम solve कर लेते हैं तो यह किसके form में हैं this is in the form of a plus b into a minus b देखिए यहाँ पर दोनों में भी यहाँ पर 3x 3x सेम है यहाँ पर भी 2 है वहाँ पर भी 2 है सिर्फ difference plus और minus का है तो मैंने उसी टादा का यहाँ पर formula ले लिया है a plus b into a minus b क्या होता है a square minus b square क्या होगा वो वो होगा a square minus b square किस तरह से देखिए a into a is a square plus into minus minus b into b is b square तो यह हमारा left hand side तो बिल्कुल similar है इसके जैसा तो a की place पर यहाँ पर क्या है a की place पर है 3x b की place पर क्या है b की place पर है 2 तो चलिए अब यहाँ पर इसका product find कर लेते हैं 3x plus 2 into 3x minus 2 तो क्या होगा वो a square minus b square बदलब 3x square minus 2 square 3x square minus 2 square अब 3x square को square करिए 3 square is 9 x square is x square minus 2 square is 4 तो यह हो गई 3rd bit आईए अब 4th bit देख लेते हैं 4th bit में हमें क्या दिया गया है x square plus 1 by x square into x square minus 1 by x square तो यहाँ पर भी आपको गवर कर लीजिए last previous जो bit में हमने use किया था formula वही आपको यहाँ पर भी use करना है x square x square सेम है यहाँ पर plus है यहाँ पर minus है यह 1 by x square यह 1 by square both of them are same तो क्या formula यूश करना है आपको इसके लिए मैंने कहा था last bit में this is in the form of किस form में है यह देखिए मैं पूरा इसको मान रहा हूँ a plus b यह complete a है यह complete b है और यह क्या है a minus sign आ रही है a minus b तो क्या है उसका form a square minus b square जो हमने previous bit में भी यूश किया था तो complete यहाँ पे a है x square और b यहाँ पे है 1 by x square तो चलिए इसका product find कर लेते हैं a square minus b square करना है हमा को तो x square plus 1 by x square into x square minus 1 by x square is equal to क्या होगा यह x square तो already है whole square हो जाएगा a क्या है हमारे पास a खुद x square है उसका whole square minus b, b क्या है 1 by x square whole square तो अब देखिए यह दोनों भी multiply हो जाएगे 2 to the 4 तो x power 4 minus 1 square मतलब 1 into 1 सेम ही रहेगा 1 divided by अब यह भी square होगा x 2 into 2 x power 4 तो यह रहा complete answer 4th bit का अब देखिए 50 bit करेंगे 50 bit भी similar है second वाली bit में जो हमने किया था 1 plus x 1 plus x both of them are under multiplication इसका power 1 इसका power 1 यहाँ पर भिलकुल brackets तो सेम है तो मतलब 1 plus x into 1 plus 1 that is 2 तो यह किस form में है this is in the form of a plus b whole square क्या form में है यह a plus b whole square तो क्या होगा वो a square plus b square plus 2ab जो second bit में हमने लिया था वो a minus b whole square का formula था यह है plus का तो यह similar हमें left hand side मिल चुका है सिर्फ right hand side find करना है बापको तो 1 plus x whole square is equal to सबसे पहले होगा 1 square plus b square मतलब 2 square plus 2ab तो 2 तो पहले से ही होगा a और b यह है 1 into x 1 square is 1 plus 2 square is 4 plus 2 1s are 2 that is x 1 plus 4 is 5 5 plus 2 x तो यह रहा question number 1 तो क्या करना था आपको यहां पे आपको एक left hand side दिया गया था वो देखना था आपको किस form में है जो भी form वो होगा वो use करकर आपको right hand side मालूम करना था जिसको हम कह रहे है product तो इस तरह से first question हमने complete कर लिया आईए second question अब solve कर लेते हैं evaluate the following products without actual multiplication तो मतलब यहां पे question में हमें क्या दिया गया है evaluate करना है products को without actual multiplication जो actual आप multiplication करते हैं वो नहीं करना है आपको यहां पे मतलब same form आपको multiply नहीं करना है यहां पे identities यूज करना है जो previous question में हमने किया था वही but यहां पे हमें questions देखिए किस तरह से दिया गये है 101 into 99 अब यह आप multiply करकर भी ला सकते हैं but यहां पे question में क्या दिया गया है आपको multiply नहीं करना है इसको identity के form में बनाना है तो किस तरह से बनाएंगे आपको अपना थोड़ा सा दिमाग यूज करना होगा यहां पे तो यह देखिए यह है 101 यह है 99 अब यहां पे अगर आप गौर करेंगे तो आपको यहां पे plus 1 दिखेगा यहां पे देखिए 99 कैसा आएगा यहां पे एक कम है 100 से round figure तो 100 है यह 101 100 से एक ज्यादा है यह 99 100 से एक कम है तो मैं इसको किस तरह से लिखता हूँ देखिए अगर करिए 101 into 99 this can be written as 100 plus 1 into 100 minus 1 का लिया जो के सेम आएगा 100 minus 1 मतलब 99 100 plus 1 मतलब 1 not 1 अब यह किस फॉर्म में है अब यह आसानी से आप find out कर लेंगे यह किस फॉर्म में है देखिए यह अगर A है यह अगर B है तो क्या होगा A plus B into A minus B किस फॉर्म में है यह this is in the form of A plus B into A minus B अब A plus B into A minus B का फॉर्मला क्या था अभी तक तो आपको याज होना चाहिए वो A into A is A square plus into minus minus B into B B square ऐसा आप उसको याद रख लिजिए A plus B into A minus B is equal to A square minus B square चलिए अब इसको यहाँ पे solve करते हैं 100 plus 1 into 100 minus 1 तो सबसे पहले आया 100 तो हो जाएगा 100 square plus into minus minus 1 into 1 is 1 square अब 100 square कितना होगा उसका भी मैं आपको छोड़ा सा एक trick बता देता हो यहाँ पे जितने zeros है उसके आपको double कर देने होंगे 2 zeros यहाँ पे है तो उसका square मतलब आपको यहाँ पे 4 zeros लगा देना है minus 1 1 square means 1 only because 1 into 1 is 1 अब यह कितना हो जाएगा देखिए यहाँ पे 10,000 minus 1 तो कितना होगा 9,999 तो चलिए यहाँ पे मैं आपको calculator में भी दिखा देता हो कि हम अगर 101 into 99 करते हैं तो यही answer मिलता है या नहीं तो देख लिए आपने बिलकुल वही answer आपको मिला है चलिए आप बढ़ते हैं second bit की तरफ यहाँ पे हमें क्या दिया गया है चलिए देखिंगे 9,99 into 9,99 तो अब यहाँ पे सबसे पहले आप गौर करिए आप यहाँ पे 9,99 into 9,99 को किस तरह से लिख सकते हैं देखिए 9,99 into 9,99 is equal to both of them are same numbers so we can write this as 9,99 whole square because इसका power भी 1 होगा इसका power भी 1 होगा basis अगर same हो तो power आप add कर सकते हैं या नहीं आप direct भी इसको लिखना चाहें तो वैसे भी लिख सकते हैं पहले यह कर दूँगा फिर आपको वो भी बताऊंगा देखिए आप यह 9,99 को मैं किस सरा से लिख सकता हूँ this can be written as 1000 minus 1 whole square square तो उपर है मैंने सिर्फ यह 9,99 को 1000 minus 1 की form में लिखा अब मैं आपको दूसरा method भी बताऊंगा कि अगर आप direct करेंगे तो क्या होगा देखिए 9,99 है आप इसको 1000 minus 1 लिख लीजिए फिर 9,99 है इसको भी 1000 minus 1 लिख लीजिए अब यह दोनों सेम हो गए अगर यह दोनों सेम है तो basis are same powers should be added तो वही आ गया ना 1000 minus 1, 1000 minus 1 मतलब 1000 minus 1 whole square बट अगर आप इसको ऐसे लिखेंगे तो और आसानी से आपको समझ में आ जाएगा तो हमने क्या गिया पहले देखिए फिर से मैं आपको समझा रहा हूँ यहाँ पे 9,99 को हमने दो बार लिखा था इसलिए हमने square लिख लिया उसको अब 9,99 को मैं इसको convert कर रहा हूँ 1000 minus 1 में अब यह किस form में है गोर करिए आप यह form में है this is in the form of suppose कर लीजिए यह A है यह B है तो क्या हो जाएगा A minus B whole square formula यह A है और यह B है मतलब A minus B whole square क्या है formula A square plus B square minus 2 AB क्या है formula A square plus B square minus 2AB चलिए अब इसको इस form में convert करते हैं 1000 minus 1 whole square तो आपको अलड़ी दिया गया है सबसे पहले आएगा A square मतलब 1000 square 1000 square plus 1 square minus 2 into A क्या है 1000 1000 into B क्या है 1 अब 1000 square मतलब मैंने यहाँ पे भी आपको समझाया था जितने 0 से उसका double कर दीजिए यहाँ पे कितने 0 से 3 तो उसका double 6 zeros आएँगे यहाँ पे 4, 5, 6 plus 1 square is 1 only minus 2 into 1000 2000 into 1 अगर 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 फिर से करेंगे 2000 को तो 2000 ही आएगा चलिए अब इसको कर लेते हैं यह हो गए कितने 10 lakh कितने हो गए यह हो गए 10 lakh 10 lakh plus 1 minus 2000 तो हम 10 lakh में से पहले 2000 को निकाल लेंगे फिर उसके बाद आप add to 1 कर ही सकते हैं तो हम इदर यहाँ पे 10 lakh minus 2000 अगर करेंगे तो कितना आएगा आपको आएगा 9 lakh 98,000 आएगा आपको अगर आप 10 lakh में से 2000 निकाल देंगे 2000 निकाल देंगे तो 9 lakh 98,000 बचता है और फिर करना है प्लस 1 तो कितना हो जाएगा 9 lakh 98,000 कितना हो गया वो यहाँ पे हमने 1 add कर लिया तो 9 lakh 98,000 बच गया आपके पास चलिए calculator में भी एक बार देख लीजिए यही answer आपको मिलेगा जब आप 999 into 999 करते हैं अब बढ़ते हैं 3rd bit की दरफ 3rd bit थोड़ी interesting है यहाँ पे हमें mixed fraction दिया गया है अब mixed fraction अगर आपको दिया गया हो तो आप घबराने की कोई ज़रत नहीं है बहुत आसान होता है 50 1 by 2 into 49 1 by 2 अरे बाप रहे अब क्या करेंगे हम यह 50 1 by 2 है यह 49 1 by 2 है घबराने की कोई बात नहीं है देखें कितनी आसानी से मैं यहाँ पे बताऊंगा 50 को हम कर लेंगे 50 plus 1 by 2 और इसको हम कर लेंगे 50 minus 1 by 2 क्या किया हमने हमने यहाँ पे 50 1 by 2 को कर लिया 50 plus 1 by 2 49 1 by 2 को कर लिया 50 minus 1 by 2 तो आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं अब ये किस फॉर्म में है गोर करिए ये 50 ये 50 को मान लीजिए A ये half ये half को मान लीजिए B तो ये किस फॉर्म में हो गया A plus B into A minus B A plus B into A minus B वो हमने यहाँ पे भी यूस किया था उसका equal क्या होगा A square minus B square तो चलिए अब इसका भी कर लेते हैं 50 plus half into 50 minus half is equal to क्या होगा वो 50 plus half 50 minus half वो होगा 50 square minus half square अब 50 square मतलब कितना हो जाएगा चलिए मैं आपको बता दूँगा बहुत आसान यहाँ पे भी 5 square कर लीजिए पहले 25 हो जाएगा ये zeros कितने बार है एक बार है उसको 2 गुना कर दीजिए 00 minus 1 मिल भी 1 only divided by 2 square is 4 अब आपको यहाँ पे क्या आ गया 2500 minus 1 by 4 अब ये 2500 के नीचे क्या है सिर्फ 1 है यहाँ पे हमें LCM मिलेगा 4 क्या मिलेगा आपको LCM यहाँ पे मिलेगा 4 इसको भी आपको 4 बनाना है तो किस तरह से बनाएंगे अब इसको भी मल्टिप्लाइ करेंगे 4 से इसको भी मल्टिप्लाइ करेंगे 4 से अब 2500 को अगर आप मल्टिप्लाइ करेंगे 4 से तो वो हो जाएगा 10,000 10,000 minus 1 कितना हो गया 9,999 999 divided by 4 यह रहा आपका 3rd bit तो इस तरह से आपको solve करने होंगे पूरे bits चलिए आगी के bits करते हैं तो देखिए 4th bit क्या दिया गया है 4th bit बहुत आसान है 5.1 into 5.1 अब यह 5.1 और 5.1 को मैं किस सरा से लिख सकता हो दोनों भी 500 से सिर्फ एक ज्यादा है तो हम इसको लिख लेंगे 500 plus 1 और इसको भी लिख लेंगे 500 plus 1 तो यह दोनों भी देखिए किस form में है This is in the form of अब हर एक को मान के चलिए A और B A plus B into A plus B अब यह A plus B, A plus B दोनों भी सेम है तो इसके powers क्या हो जाएंगे? अड हो जाएंगे तो यह है form में A plus B whole square के इस form में है यह A plus B whole square तो A plus B whole square का फॉर्मला क्या है? A plus B whole square का फॉर्मला है A square plus B square plus 2 AB तो चलिए अब इसको भी लिख लेते हैं 500 plus 1 whole square is equal to 500 square plus 1 square plus 2 into 500 into 1 क्यूंके यहाँ पे A था 500 और B था 1 अब 500 square मतलब कितना हो जाएगा वो? 5 square कर दीजे पहले 25 जितने zeros है उसके double करना होगा तो यहाँ पे हम 4 zeros लगा लेंगे तो कितने हो जाएगे वो? 2,50,000 plus 1 plus 2 into 500 कितना हो गया? वो हो गया 1000 अब यह 2,50,000 को हम प्लस 1000 कर लेंगे पहले तो 2,51,000 and 1 क्यूंके यहाँ 1 भी तो है तो 2,50,000 को अगर हम 1000 प्लस करेंगे तो 2,51,000 हो जाएगा और एक 1 कर लेंगे तो 2,51,000 and 1 अब कर लेंगे 50 bit जो के last bit है इस second वाले question की तो देखिए क्या दिया गया है 30.5 into 29.5 दोनों भी सिर्फ 0.5 ज्यादा है और यह 0.5 कम है तो यहाँ पर 30 यूज करेंगे हम 30 plus 0.5 into 30 minus 0.5 क्योंके 30 plus 0.5 करने पर 30.5 आएगा 30 minus 0.5 करने पर 29.5 आजाएगा चलिए अब इसको देखेंगे किस फॉर्म में है यह this is in the form of किस फॉर्म में है यह a plus b into a minus b that is equal to a square minus b square I hope अभी तक तो आपको formula याद हो गया होगा a plus b into a minus b क्या है a square minus b square तो कर लेंगे 30 plus 0.5 into 30 minus 0.5 that is equal to 30 square minus 0.5 square 30 square is how much? 3 square कर लीजे पहले 9 0 एक बार है तो दो बार कर दीजे 900 0.5 whole square क्या होगा? आप calculator पर देख सकते है 0.5 square will be 0.25 क्या आएगा 0.5 square की value? 0.25 तो यहाँ पर लिख लेंगे 0.25 अब 900 से हम अगर 0.25 को सब्प्राक करते हैं तो कितना मिलेगा? 899.75 तो हमें answer आ गया 30.5 into 29.5 का 899.75 calculator से भी आप करके देख लीजे यही आपको answer मिलेगा तो second question को भी हमने solve कर लिया है बड़ी आपको अएब झाइज अजब झाइज खाङए dileव झाव